स्वागत है आप सभी का एजी वेंकर सानल पर अगर आप इस सानल पर पहली बार आए हैं तो जो लोगो सब्सक्राब जरूर करें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे जो भी एश्टुडेंट्स VPSC 3 4.0 का एंपोर्टर साइंस का एपिपरेशन करना चाहते हैं उनके लिए वीडियो बहुत हैलफुल होगा क्योंकि हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि आपका एटेंट काउंट जो आपका कैसे होने वाली है ठीक है और आपका टोटल एटेंट कितना है आपका VPSC 3 का वो हम लोग इस वीडियो में डिसकस करेंगे ठीक है यह बहुत इंपोटेंट है कि आपका एटेंट जो आपका बाराश की की नहीं टोटल एटेंट था कितना और आपका कैसे काउंट होने वाला है वह सब्सक्राइब करेंगे ठीक है तो यहां पर हम लोग जो अभी तक आपका 3 ही है only 3 attempt है आपका ठीक है only 3 attempt अभी जो आपका आपका जो है एवलेबल है आपका VPSC 3 3 के लिए ठीक है only 3 attempt है इसके बाद हमने यहां पर discuss कर लेंगे कि आपका attempt count कैसे होगा ठीक है तो जो आपका attempt count जो आपका होने मिलने वाली है ठीक है तो जो student 11 12 का paper दिये है ठीक है तो आपका 11 और 12 में आपका 3 attempt मिलने वाली है मतलब 11 12 में आप तीन attempt examinations में बैठ सकते हैं तो जो STET 2019 वाले students होंगे जो 2019 में दिये थे वह 3 1.0 में भी दिये हैं और 3.0 में भी वा examinations दिये हैं ठीक है अगर आपका attempt नहीं बढ़ता है तब यह सारे स्टूडेंट जो आपका इन eligible हो जाएंगे आपका वीपेस से 3 4.0 के लिए ठीक है अगर आपका attempt बढ़ा दिया जाता है तब सारे स्टूडेंट फिर से आपका eligible होंगे 4.0 के लिए अभी तक जो आपका ओफिस्यली अफड़ेट है उसके एकोडिंग आपका 3 तीन attempt ही है जिसके एकोडिंग आप समझ लिए कि आपका 11 और 12 के लिए आपका तीन attempt मिलने वाली है इसी परकार नाइट टेंट परप्ップ के लिए भी आपका 3 attempt मिलेगा का णिसके बाद आपका यह हो सकते हैं तो आपकास right基本का जो है इसको तीन 10 को उटाकर 5 एक कर दें लेकिन अभी तक इसके डिगार्डिंग क्योई भी अपडेट नहीं है अभी तक आपका सिर्फ तो अगर तीन एक्ति अगर रह जाएगा तो बहुत सारे इसे ही इसे एक्जामिनेशन हो चुका है यह ने वाला है इससे लेटर कोई भी डाउट है तो आपका विडियो आपको अच्छा लगे तो जैरूर करें थाइंक यू पूर वाचिंग.